हलो फ्रेंट्स मैं हूं आर्यान और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पेंटिंग सिखो मैं तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कम समय में पेंटिंग कैसे सिखें तो आए वीडियो को सुझू करते हैं कि तो फ्रेंट्स कम समय में पेंटिंग सिखने के लिए आपको चार बातों का याद रखना है पहला पैसेंस आप कोई भी पेंटिंग बनाते हैं तो सोचते हैं कि कितना जल्दी सीख जाए कितना जल्दी बन जाए और नहीं बनता है तो आप उसे करना छोड़ देते हैं ऐसे नहीं होता है किसी भी फिल्ड में आपको मेहनद करना पड़ेगा तो पेंटिंग भी सेम है आपको पेंटिंग सीखने के लिए पेसेंस सबसे बड़ा चीज है और पेसेंस आपको रखना होगा ठीक है स्रा होता है कंटिन्यू बर्क आपको कंटिन्यू काम करते रहना दिन बदीन आपको कुछ ना कुछ सीखते रहना तो मैं आपके साथ हूं जो भी आपको कौश्ण पूछना रहे जो भी प्रोब्लम हूँ आप मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए और बहा मेसेज कि मैं हमेशा एक्टिव रहता हूं और आपके सभी सवालों का जवाब देपाँ तो कंटिन्यू बर्ख करें और रोज कुछ न कुछ सिखें तीसरा आप बिगनर आपको कुछ नहीं आता है मनाने तो एकदम फिरन faço एसा नहीं कि हार्ट पेंटि ले लिए फिर बर नयूरा आए क्या करें यह वह ऐसा नहीं आप एकदम इजी पेंटिंग लेजिए मैं आपको टिप्स देता रहूंगा उसका आप मेरे लेशन के अनुसार भी आप चल सकते हैं वीडियो देखकर तो तीसरा बात हमने क्या बताई इजी काम करना है तो इजी काम करने के लिए आपको छोटे-छोटे चीज बनाने है छोटे-छोटे फिगर छोटा साइज में नहीं बोल रहे हूं छोटा मतलब फल सबजी काटून्स फूल यह सब यह सब पेंटिंग्स आप बनाईए जैसे आप देख रहे हैं देखें फल बना रहे हैं तो फल यहां पर आम बना रहे हैं तो किस इस तरह से बन रहा है चोटा चोटा चीज है आम बगएर यह सब देखे और जो भी हम पेंटिंग बनाएंगे उसे डेरेक्ट नहीं ऐसे करके खीच दिया बना दिया नहीं पेंशिन चलाने का एक तरीका है आप एक ही अश्ट्रोप में लेकिन आप जो भी पेंटिंग बनाते हैं बड़े-बड़े फेस बनाना हो तो उसमें आप डेरेक्ट पेंशिल नहीं चला सकते हैं आपको क्या हो पेंशिल चलाने का इस तरह से चलता है थोड़ा तुपला इससे सिकर के किजना ऐसे एक वग कीज देंगा डेरेक्ट तो नहीं होगा ठीक है ठोड़ यह देखिए और वो सब इजी है अच्छा पनेगा तो अपने आप में एक कॉंपिडेंस आएगा और आप असानी से वो चीज कर पाओगे चौथा होता है आर्टिस्ट जो है दो तरह का होता है एक फिगर बनाता है हर सिंद्री को वो बनाना पसंद करता है और दूसरा लेटर क्मेंटिंग कोई भी अच्छर नाम 3D लुक्स हर तरीके से लिखना पसंद करता है तो आपको आपको चूज करना है कि क्या सीखें लेटर सीखें दोनों सीखें दोनों और भी बैतर है तो फ्रेंड्स कोई भी प्रोब्लम हो आप पूछ सकते हमें डिरेक्ट लिए और इजी इजी पेंटिंग मनाईए मैं तो कहूंगा आप यदि बीगनर है तो जो मैंने बता है तीसरा कॉइंट इजी पेंटिंग मनाईए यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो च हुआ